हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज टेंथ क्लास में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन चैप्टर को शुरू कर रहे हैं, जिसका हिंदी में नाम होता है समांतर श्रेणी। इसका नाम कैसे पड़ा, क्यों हमें इसे पढ़ने की जरूरत पड़ी, ये सारी बातें आज हम करेंगे। <clears throat> चैप्टर का नाम है अर्थमेटिक अर्थमेटिक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। हिंदी में इसका नाम है समांतर श्रेणी। समांतर श्रेणी। प्यारे बच्चों, ये चैप्टर का नाम है। और बच्चों, जैसा कि इसका नाम है और उसी हिसाब से हमें इस चैप्टर को समझना है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन तो क्या है इसका मतलब? बच्चों, अरिथमेटिक का मतलब यहां पे डिजिट से है, ठीक है, किसी भी तरह की डिजिट जो प्रोग्रेस कर रही है, या तो बढ़ते हुए क्रम में या तो घटते हुए क्रम में, लेकिन बढ़ता हुआ क्रम समान होना चाहिए और घटता हुआ क्रम भी समान होना चाहिए। मतलब जैसे अगर मैं कहता हूं दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, तो मैंने क्या देखा बच्चों कि इसमें भी दो की बढ़ोतरी हुई, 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 इसमें भी दो की बढ़ोतरी हुई। मतलब हम देख क्या रहे हैं, लगातार दो दो की बढ़ोतरी हो रही है, मतलब दोनों लगातार आगे बढ़ रहे हैं और कितना इंक्रीज करते हुए, दो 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 इंक्रीज करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर इस तरह का बढ़ता हुआ क्रम, असेंडिंग ऑर्डर एक जैसा है, मतलब इनके बढ़ने की जो रेंज है वो एक जैसी है, तो इट मींस ये कौन है, एक एपी है। एपी का मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, समांतर श्रेणी है। बच्चों, समांतर श्रेणी को भी एपी में ही लिखेंगे, ठीक है। तो हम किसी भी सीरीज को एपी कब बोल सकते हैं, जब उनके बढ़ने का क्रम क्या हो, समान। अच्छा, ऐसे भी लिख सकते हैं हम, हम ऐसे भी लिख सकते हैं तीन एक माइनस एक माइनस तीन माइनस पांच माइनस सात। अब आप क्या देख रहे हैं कि बच्चों इसके घटने की जो रेंज है वो माइनस टू है, है कि नहीं? लगातार दो माइनस होता जा रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? मतलब अब ये डिसेंडिंग ऑर्डर में है, अवरोही क्रम में है, घटते क्रम में है, लेकिन इनका घटना भी कैसा है, रेंज कैसी है इनके घटने की, बिल्कुल सेम। तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि ये कौन है, एक एपी है। तो चाहे बढ़ते हुए में हो चाहे घटते हुए में हो, वो दोनों क्या कहलाते हैं बच्चों, एपी ही कहलाते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए ये होता Two four six nine ten twelve. हाँ जी, अब मैं क्या इसको एपी बोल सकता हूं? तो जरा चेक करते हैं भाई, दो आगे बढ़ा, दो आगे बढ़ा, तीन आगे बढ़ा, एक आगे बढ़ा, तो ये तो भाई दो, दो के बाद तीन हो गया या एक हो गया, ये फिर दो हो गया, तो मतलब क्या हो गया, ये तो कुछ गड़बड़ होगी भाई। तो इसका मतलब हम इसको एपी नहीं कह सकते। अगर एक भी अलग डिफरेंस टाइप का गैप आ गया तो वो आपकी एपी नहीं है। तो याद रखना बच्चों, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, समांतर श्रेणी उसी को कहते हैं जब या तो डिजिट बढ़ते हुए में आगे बढ़ रही हो या घटते हुए में आगे बढ़ रही हो, तो उसी को, उसी, उसी को हम क्या कहते हैं, एपी कहते हैं। उसी को हम क्या कहते हैं, एपी कहते हैं। सब यहां तक तो बात समझ में आ गई कि एपी कहते किसे हैं। नोट करो, फिर बताता हूं एपी बनती कैसे है, एपी बनती कैसे है। चलिए देखेंगे जरा, ध्यान से समझेंगे बच्चों। अब जैसे हमने अभी एक एपी लिखी आपके सामने, two four six eight ten twelve, यही दिखा, ठीक है। और मान लीजिए लास्ट में मैं लिख देता हूं पचास, ऐसे। तो बच्चों एक बात बताओ, अगर हम यहां पर एक एपी लिख रहे हैं, एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन लिख रहे हैं, समांतर श्रेणी लिख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं से हमने इसकी शुरुआत की है और कहीं ना कहीं हमने इसका क्या किया, एंड किया है, खत्म किया है इसको, सही बात है। और किसी ना किसी लास्ट पॉइंट पे जाके हम रुक गए हैं। तो एपी में कौन सी चार बेसिक चीजें हैं जिसको जानना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आइए शुरू करते हैं। अब मैं आपको बताता हूं, जैसा कि आपने देखा बच्चों, जैसा कि आपने देखा कि टू सबसे आगे है, टू सबसे आगे है, तो ये आपके लिए होगा फर्स्ट टर्म। इसको हम क्या बोलेंगे, फर्स्ट टर्म। हिंदी में क्या बोलेंगे, प्रथम पद।
प्रथम पद। अब देखिए, अब आपको दिख रहा होगा कि ये 50 सबसे आखिरी में दिखाई दे रहा है। तो बच्चों जो शुरू में था तो उसे आपने फर्स्ट टर्म बोला, तो आखिरी में जब दिखाई दे रहा तो इसे आप क्या बोलेंगे? लास्ट टर्म, अंतिम पद। ठीक है। अब बच्चों इनका अगर आप गैप देख रहे हैं तो सबका गैप दो दो का गैप है, सही बात है, सबका गैप दो दो का गैप है, सही बात है। तो इसका मतलब गैप सबके लिए क्या हुआ? एक जैसा कॉमन हुआ, तो इसलिए इसका नाम पड़ेगा, इस गैप का नाम पड़ेगा कॉमन डिफरेंस। क्या नाम पड़ेगा? कॉमन डिफरेंस। क्यों बोला इसको कॉमन डिफरेंस? क्योंकि सभी का डिफरेंस एक जैसा है, सेम है, कॉमन है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा? कॉमन डिफरेंस। और इसको हिंदी में लिखते हैं सार्व अंतर। क्या लिखते हैं? सार्व अंतर, यानी सभी का अंतर एक जैसा। ठीक है। अच्छा, अब बच्चों मुझे एक बात बताओ, ये अगर गिनती शुरू हो रही है first term, second term, third term, fourth term, fifth term, sixth term, तो इस तरीके से हमने गिनना भी तो शुरू किया। तो बच्चों जब हम इसके अंदर यहां फर्स्ट से लेके लास्ट तक सारी काउंटिंग करते हैं, फर्स्ट से लेके लास्ट तक सारी काउंटिंग करते हैं, तो उन काउंटिंग्स को क्या कहा जाता है? नंबर ऑफ टर्म्स। क्या बोला जाता है? नंबर ऑफ टर्म्स। हिंदी में पदों की संख्या, पदों की संख्या। अब बात आती है कि फर्स्ट टर्म को किससे डिनोट करते हैं, तो फर्स्ट टर्म को डिनोट करते हैं ए से। फर्स्ट टर्म को किससे डिनोट करते हैं? हाँ भाई, फर्स्ट टर्म को डिनोट करते हैं ए से। लास्ट टर्म को डिनोट करते हैं ए एन से, या तो एल से, या तो टी एन से, इनमें से किसी से डिनोट करते हैं। कॉमन डिफरेंस को डिनोट करते हैं किससे? डी से। किससे डिनोट करते हैं बच्चों? डी से। ठीक है। और नंबर ऑफ टर्म्स को किससे डिनोट करते हैं? एन से। किससे डिनोट करते हैं? एन से। तो ये बात ध्यान रखना बच्चों कि फर्स्ट टर्म को डिनोट करते हैं ए से, जबकि कॉमन डिफरेंस को डिनोट करते हैं डी से। लास्ट टर्म को या तो ए एन से, या तो एल से, या तो टी एन से, और नंबर ऑफ टर्म्स को किससे डिनोट करते हैं? एन से। तो जल्दी से ये चार बेसिक टर्म्स नोट कर लीजिए, उसके बाद मैं आप लोगों को शुरू करवाता हूं क्या भाई, क्या आखिरकार एपी बनती कैसे है, आखिरकार एपी बनती कैसे है। जल्दी नोट करो, ये सबको दिख तो रहा है ना, एक बार फिर से लिख देता हूं अगर नहीं दिख रहा तो। A N L T N.
मिटा दूँ? चलो। अब देखेंगे बच्चों, जरा ध्यान से देखिए। अब अगर गौर से देखेंगे बच्चों, आप ध्यान से देखना, मैं आपके सामने फिर से एक एपी लिख रहा हूँ, 2 4 6 8 10 12 14, इस तरीके से 50 या जो भी होगा, या चलो छोड़ो इसको मत लिखो। तो हम क्या देख रहे हैं बच्चों, ये कौन है? 2 है। ये कौन है? 2 है। लेकिन बच्चों ये कौन है? ये 2 प्लस 2 है कि नहीं है? ठीक है। अच्छा ये कौन है? ये कौन है जल्दी बताओ बच्चों। ये आपका, ये आपका 2 प्लस 4 है कि नहीं है? सही बात है। ये कौन है आपका? 2 प्लस 6। ये कौन है आपका? 2 प्लस 8। ये कौन है आपका? 2 प्लस 10। और ये कौन है आपका? 2 प्लस 12। आपने क्या देखा बच्चों, आपने क्या देखा? अगर गौर से देखोगे तो देखो 2 ज्यादा है, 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 2 ज्यादा है। मतलब एक एपी के लिए हमने क्या देखा कि इनके गैप क्या होते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं, हाँ कि ना। लेकिन अगर मान लो मैं इस 2 को गैप ना मानूं, मैं मान लेता हूँ कि भाई, मैं मान लेता हूँ, मैं इस 2 को गैप ना मानूं, चलो ठीक है, मैं मान लेता हूँ, क्योंकि देखो गैप कौन होता है भाई, कॉमन डिफरेंस, और कॉमन डिफरेंस जैसे जैसे आगे बढ़ता रहता है वैसे वैसे एपी आगे बढ़ती रहती है। यही अभी तक हमने सीखा। हमने क्या देखा, जैसे जैसे कॉमन डिफरेंस आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे एपी भी आगे बढ़ रही है। मतलब अ, क्या मैं इसको अब इस सिचुएशन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 2 प्लस में 2 इंटू में 1 लिख सकता हूँ कि नहीं? क्या मैं इस सिचुएशन को ऐसे लिख सकता हूँ, 2 प्लस में 4 है तो 2 इंटू 2 लिख सकता हूँ कि नहीं? क्या मैं इस सिचुएशन को ऐसे लिख सकता हूँ, 2 प्लस में 3 इंटू 2 लिख सकता हूँ कि नहीं? क्या मैं इस सिचुएशन को 2 प्लस में 4 इंटू 2 लिख सकता हूँ कि नहीं? क्या मैं इस सिचुएशन को 2 प्लस में 5 इंटू 2 लिख सकता हूँ कि नहीं? और इसे 2 प्लस में 6 इंटू 2 लिख सकता हूँ ना बच्चों? तो मैंने क्या नोटिस किया, मैंने क्या देखा कि बच्चों अगर किसी एपी में हमें आगे बढ़ना है तो ए और डी अपनी जगह पे फिक्स रहेंगे, ए और डी अपनी जगह पे फिक्स रहेंगे, बढ़ेगा कौन? Number of terms. देखो ये फर्स्ट टर्म था, ये सेकंड टर्म था, ठीक है, मतलब क्या हुआ, आगे बढ़ता गया। ये सेकंड टर्म था तो वन, थर्ड टर्म था तो टू, फोर्थ टर्म था तो भाई क्या थ्री, फिफ्थ टर्म था तो फोर, सिक्स्थ टर्म था तो फाइव, सेवन टर्म था तो सिक्स। मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे हम टर्म्स में आगे बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे हम टर्म्स में आगे बढ़ रहे हैं, हम एक एक्स्ट्रा टू इसके अंदर क्या करते जा रहे हैं, इन्वॉल्व। देखो यहाँ पे एक भी एक्स्ट्रा टू नहीं था, अगले में एक एक्स्ट्रा टू है, अगले में दो एक्स्ट्रा टू है, अगले में तीन एक्स्ट्रा टू है, अगले में चार एक्स्ट्रा टू है, अगले में पांच एक्स्ट्रा टू है, अगले में छह एक्स्ट्रा टू है। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, हमने क्या सीखा कि जैसे जैसे आप एपी में आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपका एक टू इंक्रीज होता चला जाएगा। क्या होता चला जाएगा? एक टू इंक्रीज होता चला जाएगा। यहां पे आपको अभी थोड़ा समझ में नहीं आया होगा, इसको नोट करो, एक फिगर बना रहा हूं यहां पर, उसके बाद आपको एक एक बात क्लियर हो जाएगी। नोट करो इसे, इसके बाद देखना सब कुछ आपके सामने क्लियर होता चला जाएगा कि अरे ये तो बच्चों वाली चीज थी। नोट कर लिया बच्चों? अब देखो, अब देखो जरा, हाँ जी, अब देखो मैंने अभी अभी बताया आपको कि कोई भी एपी किससे बनती है, टर्म से बनती है। किससे बनती है? टर्म से। जैसे अगर मैं बोल रहा हूं, जैसे मैंने लिखा था ना अभी दो चार छह आठ दस बारह, तो इसको क्या बोलोगे भाई, ये सबसे आगे तो फर्स्ट टर्म, सेकंड पे है तो सेकंड टर्म, थर्ड पे है तो थर्ड टर्म, फोर्थ पे फोर्थ टर्म, फाइव पे फाइव टर्म, सिक्स पे सिक्स टर्म। यानी जो जिसकी प्लेस होगी ना बच्चों, वो उसकी टर्म होगी, वो उसकी क्या होगी, टर्म होगी। तो मतलब अगर आगे दिख रहा है तो फर्स्ट टर्म, दूसरे पे दिख रहा है तो सेकंड टर्म, तीसरे पे दिख रहा है थर्ड टर्म, चौथे पे दिख रहा है फोर्थ टर्म, दसवें पे दिख रहा है टेंथ टर्म, थर्टीथ पे दिख रहा है थर्टीथ टर्म, पचासवें पे दिख रहा है फिफ्टीथ टर्म, हजारवें पे दिख रहा है थाउजेंड टर्म। समझ में आ रही बात? मतलब जो जिस प्लेस पे दिखेगा वो उस टर्म का होगा, ठीक है। तो मतलब क्या देखा हमने, हमने देखा कि एपी कैसे बनती है। एपी ऐसे बनती है, फर्स्ट टर्म पहला पद, ठीक है, लिख सकते हो प्रथम पद, second term, third term, fourth term, fifth term, sixth term, सेवंथ टर्म, ऐसे ही, सही बात है, और ऐसे ही आगे सो ऑन, ठीक है, वहां पे लिखेंगे लास्ट टर्म, ठीक है। अच्छा, अब फर्स्ट टर्म का मतलब क्या हुआ बच्चों, याद रखना, ध्यान से देखना, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। अगर आपसे कोई कहता है कि फर्स्ट टर्म लिख के दिखाओ तो आप लिखेंगे ए वन। क्या लिखेंगे? ए वन। अगर आपसे कहता है कोई सेकंड टर्म लिख के दिखाओ तो आप लिखेंगे ए टू। क्या लिखेंगे? ए टू। आपसे कोई कहता है थर्ड टर्म लिख के दिखाओ, क्या लिखोगे? ए थ्री। फोर्थ टर्म बोले तो ए फोर, फाइव टर्म बोले तो फिफ्थ, सिक्स्थ टर्म बोले तो ए सिक्स, ए सेवन बोले तो यानी कि सेवन टर्म बोले तो ए सेवन। अच्छा, अब अगर आपसे कोई थर्टीएथ टर्म लिखने के लिए बोल दे तो क्या लिखोगे? ए थर्टी लिखोगे कि नहीं लिखोगे? अगर आपसे कोई बोल दे कि सेवेंटी वन टर्म लिख के दिखाओ तो क्या बोलोगे? ए सेवेंटी वन। अगर आपसे कोई बोल दे कि एटी नाइन्थ टर्म लिख के दिखाओ तो क्या लिखोगे? ए एटी नाइन। क्या मेरे सभी बच्चों को ये बात क्लियर हो चुकी है कि भाई अगर कोई सी टर्म आपको लिखने के लिए बोल दे तो आप आराम से उसे लिख सकते हो। थर्टीएथ टर्म का मतलब हुआ तीसवां पद, इकहत्तरवां पद, नवासीवां पद हिंदी में, ठीक है। अब ये तो हो गया इस टर्म को लिखने का तरीका, लेकिन इसे ओपन कैसे करें? अगर आपसे बोल दे ओपन करके दिखाओ, इसे लिख तो दिया आपने, अब ओपन करके दिखाओ, तो याद रखना बच्चों क्या होता है। अब बात आती है एपी को ओपन करके कैसे लिखते हैं। अगर फर्स्ट टर्म ए वन है तो यानी कि फर्स्ट टर्म ऑलवेज क्या होता है? ए। अभी थोड़ी देर पहले बताया था मैंने कि फर्स्ट टर्म को कैसे लिखते हैं, ए। अब ये कौन सा टर्म है? Second term. अब मुझे एक बात बताओ, आप फर्स्ट टर्म से सेकंड टर्म पर कब जाते हो, जल्दी बता दो। जब आप कॉमन डिफरेंस आगे वाले में क्या करते हो, या तो ऐड या तो माइनस, यही करते हो। मतलब अगर जैसे अभी पहले वाला उदाहरण ले लेता हूं मैं, ये बच्चों आपको अच्छे से पता है ये कौन है आपका फर्स्ट टर्म, ये कौन है आपका सेकंड टर्म, यही है ना। तो आप फर्स्ट टर्म से सेकंड टर्म में कब पहुंचे ये बताओ। जब आपने इसके अंदर टू ऐड किया, तो ये टू कौन है? ये टू आपका कॉमन डिफरेंस है। ये टू आपका कौन था? कॉमन डिफरेंस, सही बात है। मतलब आप टू से फोर पे तब पहुंचे जब आपने ये वाला टू एक्स्ट्रा ऐड किया। तो मतलब अगर फर्स्ट टर्म ए है तो सेकंड टर्म कौन होगा? ए प्लस में डी, सही बात है, ए प्लस में डी। प्लस में डी क्यों? क्योंकि आपने कॉमन डिफरेंस को ऐड किया है। क्या किया है? ऐड किया है। अच्छा, थर्ड टर्म कौन सा होगा बच्चों? अब देखो, थर्ड टर्म करने के लिए आपने यानी टू से सिक्स तक पहुंचने के लिए कितनी बार टू ऐड किया, जल्दी बताओ। एक बार और दो बार। कितनी बार टू ऐड किया? दो बार। तो क्या मैं इसे लिख सकता हूं ए प्लस में टू डी?
लिख सकता हूं कि नहीं? क्योंकि हमने डी कितनी बार ऐड किया, दो बार। अच्छा, अब मैं फोर्थ टर्म को क्या ए प्लस में थ्री डी लिख सकता हूं? क्यों? क्योंकि एक बार टू, दूसरी बार टू और तीसरी बार टू ऐड किया, हाँ कि ना। इसी तरह फाइव के लिए क्या लिखेंगे, ए प्लस में फोर डी। इसी तरह सिक्स के लिए क्या लिखेंगे, ए प्लस में फाइव डी। इसी तरह ए सेवन के लिए क्या लिखेंगे, ए प्लस में सिक्स डी। क्या मेरे सभी बच्चों को बात क्लियर हो रही है कि कैसे करना है? चलो, ये तो मैंने तुम्हें लॉजिक के साथ सिखा दिया, ये तो मैंने तुम्हें क्या सिखा दिया, लॉजिक के साथ, कि आखिरकार एपी में जब हम आगे बढ़ते हैं तो डी इस तरीके से आगे क्यों बढ़ते हैं। अब मैं मान लो अचानक से आपसे पूछ लेता हूं, ठीक है, ये तो चलो सीरीज में तो, तो आपने लिख दिया, अब मैं बोल देता हूं कि थर्टीएथ टर्म को लिख के दिखाओ, तो कैसे लिखोगे? थर्टीएथ टर्म को लिख के दिखाओ, कैसे लिखोगे? ए सेवेंटी वन टर्म को लिख के दिखाओ, कैसे लिखोगे? एटी नाइन टर्म को लिख के दिखाओ, कैसे लिखोगे? तो आप तो फंस गए। तो बच्चों फंसना नहीं है, मैंने आपको आंसर यहीं दे दिया था, अगर आप थोड़ा सा दिमाग यूज करोगे तो आपको आंसर यहां मिल चुका है। कैसे? देखो, कोई सा भी टर्म उठा लो, कोई सा भी टर्म आपकी मर्जी है। आप क्या नोटिस कर रहे हो, मान लो आपने फोर्थ टर्म उठाया तो आपने क्या नोटिस किया, अगर फोर्थ टर्म है तो डी कितना है, तीन, ए के साथ तीन। अगर छठा टर्म है तो ए के साथ कितना, पांच। सातवां है तो ए के प्लस छह। मतलब क्या है कि जितने नंबर का टर्म है, जितने नंबर का टर्म है उतने नंबर के टर्म को एक कम डी के साथ जोड़ना है। किसके साथ? एक कम डी के साथ जोड़ना है। तो मतलब अगर यहां थर्टी है तो इसे लिखेंगे ए प्लस में ट्वेंटी नाइन डी। अगर यहां ए सेवेंटी वन है तो लिखेंगे ए प्लस में सेवेंटी डी। अगर यहां ए एटी नाइन है तो यहां पे लिखेंगे एटी एट डी। क्या मेरे किसी भी बच्चे को इसमें कोई प्रॉब्लम? तो मुझे नहीं लगता कि अब इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी आपको, ठीक है। एपी बनाना आप सीख चुके हैं, आपको कोई रैंडमली टर्म भी अगर कोई दे दे, मान लो आपको दे दिया कि हाँ भाई फिफ्टी वन एथ टर्म बताओ, तो क्या बताओगे? ए फिफ्टी वन ओपन करके दिखाओ, ए प्लस में फिफ्टी डी। सही बच्चों का क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नोट करो इसे, अब आसान लग रहा होगा सभी बच्चों को, करो नोट करो बच्चों, बहुत सिंपल सिंपल से टर्म्स चल रहे हैं अभी। और बच्चों याद रखना इस चैप्टर में मेरी बातें ज्यादा काम आएंगी आपकी, तो इसलिए मेरी बातों को बिल्कुल अपने दिमाग में बसा लो।
चलिए बच्चों आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। चलिए देखिए, चलो अब देखेंगे जरा बच्चों, आपके सामने ये दिया हुआ है। अब मैं आपको एपी बनाने के लिए कुछ क्वेश्चंस दूंगा, ठीक है। जैसे बच्चों अब मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं। मैंने कहा form a AP at 5 terms. मैंने कहा कि एक समांतर श्रेणी बनाइए 5 पदों तक, एक समांतर श्रेणी 5 पदों तक बनाओ, 5 पदों तक बनाओ, ठीक है जी। और आपको ए दिया हुआ है मान लीजिए 3 और डी दिया हुआ है मान लीजिए 2, और कह रहा है 5 टर्म्स तक एपी बनाओ, ठीक है जी, बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। एपी बनानी है कहां तक, 5 टर्म्स तक, मतलब A one, A two, A three, A four और कहां तक, ए फाइव तक। ए वन का मतलब ए, ए टू का मतलब ए डी, ए प्लस में टू डी, ए प्लस में थ्री डी, ए प्लस में फोर डी। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं। ए कितना है 3, ए कितना है 3 प्लस डी कितना है 2। अच्छा ना, यहां ना ब्रैकेट लगाते चलना यार, इससे क्या होगा ना कि आपको कंफ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। तो 3 और ये 2, ए कितना है 3, डी कितना है 2, ए कितना है 3, डी कितना है 2, ए कितना है 3, डी कितना है 2। चलो अब सॉल्व करना, 3, 3 और 2 5, 3 प्लस में 3, 2 दूनी 4, 3 प्लस में 3 2 जा 6, 3 प्लस में 4 दूनी 8। तो इसका मतलब आपका एपी बना 3 5 7 9 11। ये आपकी क्या बन गई बच्चों, एपी। क्या बन गई आपकी एपी। क्या कोई दिक्कत किसी बच्चे को? 3 5 7 9 11, देखो 2 2 2 2 सब में इतने हैं गैप है। चलो अब मुझे करके दिखाओ आप लोग, एक करके दिखाओ। A is equal to 5 और D is equal to 3 करके दिखाओ। चलो सिंपल सा दिया बिल्कुल, करके दिखाओ।
ये भी फाइव टर्म तक बनाना बच्चों, ठीक है, फाइव टर्म्स तक बनाओ इसे भी। हो गया बच्चों? चलो उम्मीद करता हूं आपने कर लिया होगा। देखेंगे जरा AP first term A one, A two, A three, A four, A five, यहां तक हर बच्चे ने किया होगा। उसके बाद ए वन का ए, ए टू का A plus D, A three का A plus two D, A four का ए प्लस थ्री डी और ए फाइव का ए प्लस फोर डी। चलिए ए कितना है फाइव, ए कितना है फाइव प्लस थ्री, ए कितना है फाइव प्लस टू और डी की जगह पे थ्री, ए कितना है फाइव और डी की जगह पे थ्री, ए कितना है फाइव और डी की जगह पे थ्री। चलिए फाइव, फाइव और थ्री एट, फाइव प्लस थ्री टू जा सिक्स, फाइव प्लस थ्री थ्री जा नाइन, फाइव प्लस फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो ये फाइव, ये एट, ये कितना आ गया इलेवन, ये कितना आ गया फोर्टीन और ये कितना आ गया सेवनटीन। तो आपकी एपी तैयार है फाइव एट इलेवन फोर्टीन सेवनटीन। यहां तक क्लियर? चलो अब करो, ए मान लो टू है, डी मान लो माइनस टू है, चलो करो थ्री है, करो ए थ्री है, डी माइनस टू है, अब करके दिखाओ। ए थ्री है, डी माइनस टू है, जल्दी करो फटाफट, फुर्ती करेंगे सभी बच्चे।
आज मैं बच्चों ज्यादा आपको, अ, यानी टिपिकल रूप में लेके नहीं जा रहा हूं, आज बहुत ही सिंपल सिंपल चीजें कराऊँगा मैं, ठीक है, क्योंकि ये खत्म कराने के बाद नेक्स्ट क्लास में फिर हम लोग 5.2 शुरू करेंगे और फिर अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को का सामना करेंगे हम लोग। चलो उम्मीद करता हूं कर लिया होगा आपने। वही फिर से ऐसे ही रहेगा, बस डी यहाँ पे देख लो किसका है भाई, माइनस का डी है, तो इसका मतलब प्लस माइनस माइनस, यहाँ पे 2 जो रहेगा वो किसका रहेगा, माइनस का, यानी डी की जगह पे हर जगह माइनस का 2 आ जाएगा। और ये हो गया 3 में से 2 गया 1, ये हो गया 2 2 जा माइनस का 4, ये 3 2 जा माइनस का 6, ये हो गया 4 2 जा माइनस का 8, ये हो गया 3, ये हो गया 1, ये हो गया 3 में से 4 गया माइनस 1, ये हो गया 3 में 6 गया माइनस 3, और ये 3 में से 8 गया माइनस का 5। तो इस तरीके से 3 1 माइनस 1 माइनस 3 और माइनस 5, ये आंसर सभी बच्चों को यही आंसर आ रहा होगा, मैं उम्मीद करता हूं, ठीक है। चलिए अब इसकी बारी, इसकी बारी अब थोड़ा सा चेंज करते हैं। चलिए इसको ले लीजिए 3/2 करके दिखाओ। अब मैंने क्वेश्चन को थोड़ा चेंज किया है, ए बराबर है बच्चों 5 और डी बराबर है 3/2, थोड़ा सा चेंज किया है, करके दिखाओ। ठीक है बच्चों, चलो देखो जरा, ठीक है, ये देखिए क्या बनेगा, ये ए बराबर फाइव है और डी बराबर कितना दे रखा है थ्री बाय टू, तो वही हो गया एपी का A, A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D. मैं डायरेक्ट यहाँ से करा रहा हूँ, ठीक है। चलो हाँ जी, ए कितना है फाइव, ये कितना है five plus three by two, ये कितना है फाइव प्लस टू इंटू में थ्री बाय टू, ये कितना है फाइव प्लस थ्री इंटू में थ्री बाय टू, ये कितना है फाइव प्लस में फोर इंटू में थ्री बाय टू। चलो जो सॉल्व हो रहा कर दो, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन सॉल्व करेंगे, टू को इससे टेन, वन को इससे थ्री, फ्रैक्शन को नीचे से टू, टू से टू तो कट गया, फाइव प्लस थ्री, इसके नीचे कुछ नहीं है तो फ्रैक्शन में वन, सॉल्व करेंगे, इसको इससे करेंगे फाइव, टू को फाइव, इसको इससे करेंगे थ्री थ्री जा नाइन और वन से तो इतना, नीचे को नीचे से करेंगे टू, इससे इसको काटेंगे टू तो ये बनेगा फाइव प्लस थ्री टू जा सिक्स, क्या बना फाइव थर्टीन अपॉन में टू एट, हाँ भाई फोर्टीन अपॉन में टू, और ये कितना बन गया भाई, ये कितना बन गया इलेवन, कितना बन गया इलेवन। ठीक है बच्चों, तो ये आ गया एपी। कितने बच्चों का सही तो होगा ये, ठीक है, ये देख लेंगे, चेक कर लेंगे कितने बच्चों का सही है। तो समझ में आ गया ये। अब सभी बच्चों को करना क्या है, घर से फाइव पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर सेकंड करके लेकर आना है। ज्यादा नहीं करा रहा हूं आज मैं, वरना एकदम से हैवी हो जाएगा तो सर पर, ठीक है। फाइव पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर सेकंड करके लेकर आना है। क्या करके लेकर आना है, फाइव पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो बच्चों ये नोट कर लो, ठीक है, और नेक्स्ट क्लास में इसके आगे क्वेश्चन करेंगे फाइव पॉइंट वन में, ठीक है। उसमें फिर मैं ये भी सिखाऊंगा कि डी कैसे निकालते हैं अगर डी ना दिया हो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।